आज मैं आपने लोगों के सार वेज बिर्यानी की रेसिपे शेयर करने जारी हूँ जिसमें मैंने प्यास और लैसुन का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं की है आप लोग सोच रहे हैं वेज बिर्यानी उपर से कोई प्यास कोई लैसुन नहीं है वो कैसा बनेगा पर एक बार आप अपने किचिन में इसे बना कर देखिए इसका स्वाथ से आप चौप उठेंगे वेज बिर्यानी बनाने के लिए मैंने लिए है एक काप बास्मती चावल जिसे आधा घंटा के लिए भीगोगे रखेंगे और इसके साथ हमने करीब 100 ग्राम माश्रूम लिए है इसमें बड़े बड़े 6 पीसेज माश्रूम है जिसे हम दो टुक्रे में काट लेंगे और आधा कप फूल गोबी जिसे हमने मीडियम पीसेज में काट लिए है पनीर हमने लिए है 100 ग्रम जिसे आधा इंच क्यूब्स में काट लिए है और लिए है एक बरा सा अलू जिसे हमने बॉयल कर लिए है इसे हम चाट टुक्रे में काट लेंगे और हमने लिए है आधा कप कैपसिकम जिसे एक इंच स्क्वेर शेप में काट लिए है कैप्सिकम आप्शिनल है और हमने लिए है एक कप टमाचो प्यूरी इसे बनाने के लिए मैंने बड़े बड़े दो टमाटर यूस की है बिर्याणी को हम घी हैं गीसे बनाएंगे इसलिए हमने करेब आधा कप घी लिए हैं और हम लिए है एक छोटी चमुझ बिरियानी मसाला इसका recipe link description box में दिया हुआ है अगर आपके पास ये नहीं है तो आप गरम मसाला का इस्तमाल कर सकते हैं एक छोटी चमुझ कस्तुरी में थी और इसके साथ हम लेंगे दो बरी चमुझ मूंगफुली पाउडर मूंगफुली को मैंने ड्राइडोस्ट करके grind कर लिये हैं और हम लिये हैं दो इंच अधर इसे हम grate कर लेंगे या इसका paste बना लेंगे और इसके साथ एक या दो तेज़ पत्ता अधा छोटी चमुझ काली मीच दो स्टीक्स दालचिनी पांच छै छोटी एलाची एक स्टार एनिज जिसे हिंदी में चक्रफुल कहा जाता है पांच छै लॉंग और लिये हैं दो सुखा लाल मेच सबसे पहले हम एक बर्तन में पानी उबालने के लिए रखेंगे और उसमें एक तेज़ पत्ता और कुछ साबुद गरम मसाला एट करेंगे जिसमें चार छोटी एलाची, आधा छोटी चमच, काली मेच, चार लॉंग और एक स्टिक दालचीनी है आब इसमें आधी छोटी चमच नमक एट करें और एक बड़ी चमच घी एट कर दें इन सारे चीजों के साथ जब पानी उबल जाएं तब इसमें भीगी हुई बासमती चावल अच्छी तरह धोकर एट कर दें चमच से एक बार मीक्स कर दें और इसे बीना धक्कन के 5-6 मिनिट उबालने दें फ्लिम को मैंने मीडियम पर रखें हैं चावल उबल रहा है आब हम एक दूसरा बर्तन में एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें दो बड़ी चमच घी गरम करेंगे आब इस घी में सारे विजिटेबल्स पनीर और मश्रूम हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे इन सारे चीजों को एक एक करके अलग अलग फ्राई करेंगे ये देखी दोस्तों इन सारे चीजों को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लिए हैं फ्लेम को मैंने मीडियम हाई पर रखी थी छै मिनिट बाद चावल को एक स्ट्रेनार में डाले और इसका पानी ड्रेन कर लें दोस्तों यहाँ पे एक बात की ध्यान रहें चावल को हमें 100 परसंट नहीं पकानी है इसे 70-80 परसंट ही पकानी है इसे ऐसे चेक कर लें इसे बिडियानी बहुत ही अच्छा बनता है 100 परसंट पकाने से चावल स्टिकी हो सकता है अब उसी कराई में एक और बरी चमज घी एड़ करें और घी में एक तेस पत्ता एड़ करें और इसके साथ सूखी लाल मीच चक्रफूल ईलाची दालचीनी और लॉंग भी एड़ कर दें इसे 30 सेकेंड लिए फ्राई कर लें अब इसमे आद्राग पेस्ट एड़ कर दे और इसे भी 30 सेकेंज के लिए फ्राए कर ले आब टुमाट़ पुडि एड़ कर दे और पुडि को इन सारी चीजूं के साथ अच्छी तरा मिक्स कर दे मिक्स करने के बाद फ्लेम को बिल्कुल हाई कर दे और इस मिक्सचर को बॉयल होने दे अब इस टोमाटो प्यूरी मसाला में कस्तुरी मेथी अड़ कर दे और मूंफुली पाउडर अड़ कर दे और अच्छी तरह चम्मच से मिक्स कर दे अब स्वाद अनुसर नमक एड़ करें बिर्यानी मसाला एड़ करें और एक और बार चम्मच से मिक्स कर दे अब इसमें एक चम्मच चिनी एड़ करें चिनी ऑप्शनल है बर चिनी के साथ ए बिर्यानी बहुत ही अच्छा लगता है अब इसमें सारी फ्राई की हुई माश्रूम, कैप्सिकम, आलू, फूल गोबी और पनीर एड़ कर देंगे इन सारी चीजों को चम्मच से अच्छी तरह मसाला के साथ मिक्स कर दे अब फ्लेम को बिलकुल कम कर दे और कढ़ाई को ढग दे और पांच से च्छै मिनिट कोखोने दे अब एक छोटा सा पैन में एक बड़ी चम्मच घी गरम करें और उसमें दो बड़ी चम्मच काजू और किश्मिश गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लें छै मिनिट बाद ये वेजेटेबल कारी बन कर त्यार हो गया है आप गैस को बंद कर दे और कढ़ाई को ढाग दे चलिए अब दम बिडियानी का लेयर्स बनाते हैं इसके लिए एक फ्लैट बेस बर्तन में एक बड़ी चम्मच घी एड़ कर दें जब तक घी मिल्ट हो रहा है तब तक एक कटोरी में चार बड़ी चम्मच दूद लेंगे और उसमें कुछ सेफरन और कुछ क्योरा एसेंस एड़ करके इसे मिक्स करके साइड में रखेंगे फास्ट लेयर में आधा वेजेटेबल कारी एड़ कर देंगे बर्तन की बेस में वेजेटेबल कारी अच्छी तरह स्प्रेड कर दें अब इसके उपर सेकेंड लेयर में जो चावल हम बना के रखेते उसे एड़ करेंगे चावल को भी चम्मच से अच्छी तरह स्प्रेड कर दें आब इसके उपर दो बरी चम्मच दूद, सैफरन और केवरा एसेंस का मिक्स्चर स्प्रिंकल कर दें आब इसमें काटी हुई धन्यापत्ता स्प्रिंकल कर दें उसी तरह हम दुबारा वही लेयर विपिट करेंगे पहले विजिटेबल कारी, उसके बाद चावल, उसके बाद दूद मिक्स्चर और उसके बाद चौप्ट धन्यापत्ता अंथ में जो काजू और किश्मिश हम फ्राई करके रखेते वो उपर से एड़ कर देंगे अब धक्कन को बंद करें और बिर्यानी को मिडियम फ्लेम पर चार मिनिट दम दें चार मिनिट बाद फ्लेम आफ कर दे और बिर्यानी को सर्फ करने से पहले ऐसे ही दस मिनिट के लिए रखें बिर्यानी का खुश्बु से पूरा घर महक उठेंगा आब इसे गरम गरम देही के साथ सर्फ करें और बड़ी सुकून से खाए बिर्यानी को चमत से कराई के एकदम नीची से लेकर पड़ो से इसे बिर्यानी में सारे लियार्स का स्वाध आ जाता है दोस्तो ये बिर्यानी मैंने विवर्स के रिक्विस्ट पर बनाई हमें आशा है आप लोगों को बहुत पसंद आएगा तो दोस्तों ये था मेरा आज का रेसिपी इसे अपना किचिन में जरूर ट्राइ करें और अगर आपको अच्छे लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूले Thank you very much for visiting my must kitchen